नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं वह है मधुमेह। मधुमेह दो शब्दों के योग से बना है। मधु का अर्थ है शहद या शहद जैसे मीठे पदार्थ तथा मेह का अर्थ है धारा। जब मानव शरीर के रक्त व मूत्र में सामान्य स्तर से अधिक मीठे पदार्थों का धारा रूप प्रवाह होना प्रारंभ हो जाता है तथा जिसके फलस्वरूप शरीर में मीठे पदार्थों से ऊर्जा उत्पादन अवरुद्ध हो जाता है, ऐसी स्थिति को मधुमेह कहा जाता है। सामान्य रूप से मधुमेह को शुगर की बीमारी के नाम से जाना जाता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से आयुर्विज्ञान में इसे डायबिटीज़ मेलाइटस के नाम से जाना जाता है, जिसका अभिप्राय भी धमनियों के सामान्य से अधिक मधुर पदार्थों का बहना ही होता है। मधुमेह रूपी विकृति अंतःस्रावी ग्रंथि संबंधी रोग है, जिसके अंतर्गत उदर प्रदेश में स्थित अग्नाशय में इंसुलिन नामक हार्मोन का उत्पादन या तो कम हो जाता है या समय व आवश्यकता अनुसार स्रावित नहीं होता। ऐसी स्थिति प्रौढ़ पुरुषों में तीस वर्ष की युवावस्था के बाद विकृत जीवन शैली से उत्पन्न होती है। इसे इंसुलिन निर्भरताहीन मधुमेह नाम से पुकारा जाता है। ऐसे भी रोगी होते हैं जिन्हें वंशानुगत के अनुसार के आधार पर माता-पिता से विकृत अग्नाशय स्थानांतरित हो जाता है या यौवन अवस्था में अग्नाशय की बीमारियाँ लग जाती है, जिसके कारण मधुमेह को नियंत्रित करने हेतु इंसुलिन के रूप में इंसुलिन को औषधि के रूप में ग्रहण किया जाता है। इस वर्ग में मधुमेह को तरुण वर्गीय डायबिटीज़ के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसकी व्यापकता बच्चों व युवाओं में प्रभावित तौर से हो जाती है। अब हम मधुमेह के लक्षणों के बारे में जानेंगे। पहला लक्षण है रक्त के मीठे पदार्थों की अधिकता को विजातीय द्रव्यों के रूप में निकालने की कोशिश से बहुमूत्रता होना। मूत्र में मीठा होने के कारण पेशाब करने के स्थान पर चींटियों का आकर्षित होना। रक्त में अधिक शर्करा होने के कारण लार ग्रंथियों के द्वारा लार स्राव में शर्करा को स्रावित कर मुंह मीठा व चिपचिपा करना। मीठे पदार्थों से ऊर्जा उत्पादन न होने के कारण शरीर की मेद धातु क्षय होकर अचानक शरीर भार का कम होना। शर्करा से ऊर्जा उत्पादन न होने के कारण थोड़े शारीरिक व मानसिक श्रम से थकावट की अनुभूति होना तथा टांग की पिंडलियों में दर्द रहना।
बहुमूत्रता से पानी की कमी के कारण त्वचा सूखी व पैर के तलवों में जलन की अनुभूति होना, खून के गाढ़ेपन को कम करने के लिए सामान्य से अधिक प्यास लगना, शरीर को आवश्यक ऊर्जा न प्राप्त होने के कारण मस्तिष्क के भूख केंद्र का संवेदनशील होकर भूख लगवाना, मूत्र में ग्लूकोज के साथ पोटेशियम भी निष्कासित हो जाने के कारण फोड़े फुंसी व चोट आदि के घाव शीघ्रता से ठीक न होना, स्त्रियों द्वारा अत्यधिक भार बच, वाले बच्चों को जन्म देना, कानों व आँखों को ऊर्जा उचित मात्रा में न मिलने के कारण आँखों की ज्योति व सुनने की शक्ति का कम होना, त्वचा, मसूड़े व श्वसन अंगों का सरलता से संक्रमित हो जाना, जननांगों में खुजली होना, पुरुषों में नपुंसकता व स्त्रियों में बांझपन की उत्पत्ति की कोशिश होना, रक्त की अम्लीयता वृद्धि होने के कारण चक्कर खाकर बेहोश हो जाना। मधुमेह की उग्र अवस्था में धमनियों का कड़ा होना, विशेष तौर पर हृदय की धमनियों में वसा से अवरुद्धता उत्पन्न होकर रक्तचाप व हृदय रोग उत्पन्न होना, संपूर्ण शरीर में दर्द व थकावट की अनुभूति के साथ अवसादित मन की उत्पत्ति होना। अब हम मधुमेह के निदान के बारे में जानेंगे। मधुमेह का निदान लक्षणों व कारण आधारित प्रश्नावली तैयार करके व रोगी से भरवाकर सरलता से किया जा सकता है। आयुर्विज्ञान में विज्ञान आधारित नवीन उपकरणों द्वारा जैव रासायनिक परीक्षणों के आधार पर रोग का पक्का अनुमान लगाया जा सकता है। इस हेतु प्रयोगशालीय परीक्षण द्वारा बिना खाए पिए सुबह के समय मूत्र व खून की जांच करवाकर मधुमेह का पता लगाया जा सकता है। यदि परीक्षण में ग्लूकोज का स्तर सामान्य से अधिक हो तो खाने के दो घंटे उपरांत भी रक्त व मूत्र की जांच करवाकर मधुमेह का निदान किया जा सकता है। रोग की प्रारंभिक अवस्था को ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट के द्वारा जांचा जाता है। अनियंत्रित व उग्र मधुमेही अवस्था में रक्त की जांच वसा पदार्थों जैसे कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड इत्यादि हेतु यूरिया, यूरिक एसिड व क्रिएटिनिन की जांच गुर्दे की कार्यप्रणाली जानने हेतु तथा यकृत संबंधी परीक्षण करवाए जाते हैं। यदि रोगी ने अपने पिछले तीन महीने में मधुमेह की नियंत्रित या अनियंत्रित स्थिति को परखना हो तो जैव रासायनिक परीक्षण आधारित ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन के स्तर की जांच करवानी चाहिए।
अब हम मधुमेह के कारणों के बारे में जानेंगे। पहला कारण है वंशा वंशानुगत कारण। दूसरा है मोटापे के कारण। मोटापे से मांसपेशियों व यकृत में शर्करा के जमा होने के लिए स्थान न होने के कारण मधुमेह की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। यदि व्यायाम द्वारा मांसपेशियों व यकृत में चर्बी कम कर दी जाती है तो मधुमेह रोग स्वतः ही नियंत्रित हो जाता है। अत्यधिक मानसिक तनाव से, अत्यधिक सहवास व काम लोलुपता से, अत्यधिक शर्करा व वसायुक्त पदार्थ के ग्रहण करने से, स्त्रियों में गर्भावस्था में, पैदाइश के समय बच्चों का भार कम होने से, आहार में रेशेदार पदार्थों की कमी व मैदायुक्त भोजन की अधिकता से, वायरस, पीलिया, मलेरिया इत्यादि के बार बार संक्रमण से उत्पन्न जिगर कमजोरी से, विलासितापूर्ण व श्रमहीन जीवन यापन से, व्यायाम की कमी से, अत्यधिक मदिरापान से उत्पन्न यकृत की व्याधियों से, अत्यधिक धूम्रपान से, एंटीबायोटिक्स, दर्द निवारण गोलियों व स्टेरॉइड्स के अत्यधिक सेवन से, भोजन के अंत में मधुर आहार लेने से, अनियमित भोजन, बिना भूख भोजन, मुख्य भोजन के स्थान पर अल्पाहार आधारित भोजन, देर रात्रि भोजन इत्यादि आचरण से, अत्यधिक निद्रा ग्रहण करने से, विशेष तौर पर दिन में सोने से, अत्यधिक गरिष्ठ भोजन के अधिक सेवन से अर्थात जीभ के स्वाद की लोलुपता व शारीरिक आवश्यकता से अधिक कैलोरी वाले आहार को ग्रहण करने से। अब हम इसकी सैद्धांतिक यौगिक चिकित्सा के बारे में जानेंगे। चूँकि मधुमेह जीवन शैली विकृत विकृति संबंधी रोग है, जिसके अंतर्गत यदि मनुष्य खान पान संबंधी असंयमित आचरण करता है तथा विलासितापूर्ण जीवन यापन कर शारीरिक श्रम व व्यायाम नहीं करता तो इन्हीं प्रमुख कारणों से प्रौढ़ता आधारित मधुमेह रोग की उत्पत्ति सरलता से होती है। प्रत्येक चिकित्सा पद्धति, चाहे वह एलोपैथी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, प्राकृतिक चिकित्सा, चुंबकीय चिकित्सा आदि ही क्यों ना हो, सभी चिकित्सा पद्धति खान पान संबंधी संयमित आचरण व व्यायाम पर प्रायः अधिक बल देती है। हठयोग आधारित चिकित्सा पद्धति भी संयमित जीवन शैली एवं विभिन्न हठयोग अभ्यासों से उचित व्यायाम करवाकर इस अति व्यापक मधुमेह व्याधि की चिकित्सा करवाने में सहायक सिद्ध होती है। अब हम इसके कुछ चरण जानेंगे और चरणों के हिसाब से हम इसका यौगिक उपचार किस तरह कर सकते हैं वह जानेंगे। तो प्रथम चरण है आचरण संबंधी नियमावली। तो इसमें खान पान संबंधी चीज़ों का हमें अत्यंत दृढ़ता से ध्यान रखना होता है, जो कि है कि क्षमता से अधिक स्वादवश मधुर आहारों जैसे मिठाइयाँ, गुड़, चीनी, गन्ना रस, खजूर, मैदा युक्त भोजन जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर, समोसा, नूडल्स, भटूरे इत्यादि का अधिक सेवन नहीं करना है, संयमित रूप से करना है। नियमित भोजन उचित समय पर करना है। भोजन शांतचित, एकाग्रता व भलीभांति चबाकर करना है। भोजन के अंत में पानी ना पिए, मधुर आहार ग्रहण ना करे, रात्रि में भोजन उपरांत तुरंत न सोए, भोजन सूर्य स्वर में ग्रहण कर मिताहारी बने, अत्यधिक वसायुक्त व मसालेदार भोजन न करे, भोजन उपरांत शारीरिक श्रम, मानसिक श्रम व सहवास से बचे, मदिरापान व धूम्रपान से बचना है, गरिष्ठ व कब्ज करने वाले पदार्थों को अल्प मात्रा में लेना है, शरीर की ऊर्जा आवश्यकता से अधिक भोजन नहीं करना है, बिना भूख व पहले खाए हुए भोजन के पचाए बिना दूसरा भोजन नहीं करना है और अत्यधिक निद्रा ग्रहण नहीं करना है। रेशेदार फल, सब्जियां, कच्चा सलाद, मिश्रित अनाज से निर्मित चोकर युक्त आटा खाने में प्रयोग करना है। अब हम इसमें आचरण संबंधी नियम क्या हो सकते हैं वह जानेंगे। तो काम लोलुपता आधारित मानसिक स्तर को यौन उत्तेजना व अधिक स्त्री सहवास से हमें बचना है। मानसिक नकारात्मक भावों से उत्पन्न मानसिक आवेशों को अष्टांग योग में वर्णित अहिंसा, सत्य आदि यम व शौच, संतोष आदि नियम पालन से संयमित करना है। पीलिया, हेपेटाइटिस, मलेरिया एवं टाइफाइड जैसे संक्रमण बीमारियों से बचाव करना है। एंटीबायोटिक्स, दर्द निवारक गोलियां, स्टेरॉइड्स व गर्भ निरोधक गोलियों के अत्यधिक सेवन से हमें बचना है। मोटापे से बचाव हेतु मिताहारी भोजन व नियमित व्यायाम करना है। दूसरा चरण है षटकर्मीय चिकित्सा। तो आयुर्वेदिक सिद्धांत के अनुसार मधुमेह की व्याधि कफ दोष व वात दोष की विषमता व दूषितता से उत्पन्न मानी जाती है। अतः जो षटकर्म इन दोनों दोषों की विषमता व दूषितता का निवारण करने में सक्षम होते हैं, उनका ही चयन करना श्रेयस्कर होता है। इसके साथ साथ जठराग्नि की वृद्धि करने वाले व अग्नाशय को सक्रियता प्रदान करने वाले षटकर्मों का समावेश भी उचित होता है। उदाहरण के तौर पर कफ दोष की अधिकता व दूषितता दूर करने हेतु वमन धोती, दंड धोती, वस्त्र धोती करना है हमें सप्ताह में दो बार। वारिसार धोती कर सकते हैं महीने में एक बार। कपालभाति प्रतिदिन दस मिनट, नौली जो है प्रतिदिन पाँच से छः मिनट, जलनेति प्रतिदिन कर सकते हैं, सूत्रनेति सप्ताह में दो तीन बार। अब वात दोष की अधिकता और दूषितता को कम करने हेतु हम कौन से षटकर्म कर सकते हैं? तो पहला है जैसे जल बस्ती या प्राकृतिक चिकित्सा अधिक आधारित एनिमा सप्ताह में एक बार, अग्निसार प्रतिदिन दो से तीन मिनट, गणेश क्रिया सप्ताह में दो बार, लघु शंख प्रक्षालन प्रतिदिन सप्ताह में दो तीन बार, प्रतिदिन भी कर सकते हैं अधिक यदि है तो, या फिर सप्ताह में दो या तीन बार। मुख गुहा शोधन हेतु जिह्वामूल धोती व दंत धोती और ऊर्ध्व चक्री प्रतिदिन कर सकते हैं।
तीसरा चरण है आसन, आसनीय चिकित्सा। तो वह आसन जिनसे शरीर की सभी मांसपेशियां व यकृत सक्रिय होकर ग्लूकोज की मांग में वृद्धि कराते हैं, जिससे अनुपयोगी रक्त शर्करा का स्तर मांसपेशियों व जिगर में जमा होने हेतु प्रेरित होता है। अब उदर प्रदेशीय आकुंचन प्रसारण कराने वाले आसन जिनसे अग्नाशय को पोषण तत्व प्राप्त होकर इंसुलिन निर्माण में वृद्धि हो सके तथा अग्नाशय की कोशिकाएं यंत्रिक मालिश से सक्रिय होकर इंसुलिन के निर्माण में वृद्धि कर सके। वह आसन जो मधुमेह की तीव्रता से उत्पन्न कब्ज को दूर करने में सहायक हो। अब इन सभी सिद्धांतों के आधार पर मधुमेह रोगी को प्राथमिक स्तर पर शरीर शरीर अनुकूल अभ्यास व अर्ध स्थिति के आसन करवाकर अधोलिखित हमने जो आसन बताए गए हैं उन्हें करना है। जैसे कि सूर्य नमस्कार कर सकते हैं, शंख प्रक्षालन के जो पांच आसन है, ताड़ा ताड़ासन, तिर्यक चक्रासन, कटी चक्रासन, कटी भुजंगासन, उर्द उदराकर्षण आसन, ये कर सकते हैं। और अग्नाशय की सक्रियता व जठराग्नि में वृद्धि कराने वाले आसन जैसे कि पवन मुक्त आसन, नौकासन, कुर्मासन, हलासन, चक्रासन, भुजंगासन, सलभासन, धनुरासन, अर्धमत्स्येंद्रासन, पश्चिमोत्तानासन, योग मुद्रासन, उष्ट्रासन, सप्तवज्रासन, शशांकासन, मंडूकासन, मयूरासन। अब चुल्लिका ग्रंथि की सक्रियता में वृद्धि करने वाले आसन जिससे शर्करा को ऊर्जा में चयापचय द्वारा परिणत किया जा सके, अर्थात गले के आकुंचन व प्रसारण करने वाले आसन हम कर सकते हैं, जैसे पवन मुक्त आसन हो गया है, हलासन हो गया है, धनुरासन है, भुजंगासन है, सर्वांगासन है, अर्धमत्स्येंद्रासन है। अब चौथा जो चरण है वह प्राणायाम चिकित्सा का है कि प्राणायामीय चिकित्सा हम मधुमेह में किस प्रकार कर सकते हैं। तो मधुमेह की यौगिक चिकित्सा है सो प्राणायाम चयन का यह सिद्धांत है कि जो प्राणायाम मधुमेह रूपी वात एवं कफ की अधिकता को उपचारित करने में सक्षम होते हैं उनका ही समावेश किया जाता है। साथ साथ यह भी ध्यान रखा जाता है कि वह प्राणायाम जठराग्नि को भी प्रज्वलित करे। लेकिन जब रोगी द्वारा पहले 10 से 15 दिनों में उदर प्रदेशीय दीर्घ श्वसन क्रिया विभिन्न अनुपातों में कुंभक की अवस्थाओं का नियमित अभ्यास किया जाता है तो पूर्ण लाभ होने लेने हेतु हमें कुछ प्राणायाम 15 से 20 मिनट करने, जैसे सूर्य भेदन, वात दोष को दूर करने के लिए और कफ दोष को दूर करने के लिए उज्जाई प्राणायाम कर सकते हैं। त्रिदोष आधारित विकृति दूर करने के करने व स्वर प्रवाह संतुलित करने के लिए हम नाड़ी शोधन कर सकते हैं, अनुलोम विलोम कर सकते हैं, भस्त्रिका कर सकते हैं। और मधुमेह की अनियंत्रित स्थिति से शरीर का भार घटा घटने के कारण पित्त प्रकोप को नियंत्रित करने हेतु हम ऋतु अनुसार जो है शीतली और शीतकारी कर सकते हैं। मानसिक तनाव को प्रतिकारी करने हेतु हम भ्रामरी कर सकते हैं। जठराग्नि वृद्धि करने हेतु सूर्य भेदन, उज्जाई, भस्त्रिका इसका अभ्यास कर सकते हैं।
अब है पांचवा चरण जो है कि मुद्रा और बंद के द्वारा चिकित्सा। तो मधुमेह उपचार में मुद्रा बंद भी अपना योगदान प्रमुखता से करते अतः उन मुद्राओं का समावेश अवश्य होना चाहिए जो मुद्रा जठराग्नि प्रज्वलन के साथ साथ अग्नाशय को सक्रियता बढ़ाने में वृद्धि कर सके। इसी सिद्धांत पर कैसे कुछ मुद्रा और बंध है, जैसे महामुद्रा, महाबंध, शक्ति चालन, तड़ागी मुद्रा है, नाभि मुद्रा, नभो मुद्रा है, अश्विनी मुद्रा है, जालंधर बंध है, उड्डियान बंध है। अब अब हम जानेंगे जो छठवां चरण है वह है शिथिलीकरण और ध्यान का चरण। तो चूँकि मधुमेह रोग नकारात्मक भावनाओं से उत्पन्न मानसिक तनावों के संवेगों से वृद्धि को प्राप्त होता है, अतः मानसिक तनाव को नकारात्मक भावों को प्रतिकारित करने हेतु योग के शिथिलीकरण अभ्यास व ध्यान का अभ्यास अत्यंत लाभकारी होता है। और मधुमेह के रोगी को चाहिए कि 15 से 20 मिनट शिथिलीकरण या ध्यान प्रक्रिया के प्रक्रिया का अभ्यास करें। जैसे कि शिथिलीकरण में हम क्या कर सकते हैं कि प्राण धारणा कर सकते हैं, अजप अजप कर सकते हैं, योग निद्रा कर सकते हैं। और ध्यान में हम प्रेक्षा ध्यान, ओमकार ध्यान, मंत्र जप आधारित ध्यान, इष्ट देव के आधारित ध्यान, अंतः त्राटक कर सकते हैं, भावातीत ध्यान, ये सब कर सकते हैं। अब सातवां चरण जो है वह आहारीय उपचार है। यह चरण प्रत्येक चिकित्सा पद्धति का अभिन्न अंग होता है, अतः योग चिकित्सा से भी आहारीय निर्देशों का पालन अवश्य भावी है। प्रथम चरण में वर्णित जो खान पान संबंधी आचरण नियमावली का पालन करते हुए रोगी को चाहिए कि पथ्य आधारित आहारीय द्रव्यों को ग्रहण करे व अपथ्य आधारित आहारीय द्रव्यों को ग्रहण ना करे। जैसे पथ्य जैसे अपथ्य के बारे में हम जान लेते हैं, जैसे कि चीनी, गुड़, शक्कर, गन्ना रस, मिठाई, चॉकलेट, केक, मैदा युक्त भोजन हो गया है, जैसे नूडल्स, पिज़्ज़ा, बर्गर और स्टार्च आधारित द्रव्य जैसे चावल, आलू, मक्की, अत्यधिक वसा और मसा, मसालेदार भोजन, मांसाहार भोजन, कब्ज व गरिष्ठ, कब्ज जो उत्पन्न करते हैं या गरिष्ठ पदार्थ, अरबी, भिंडी, फूल गोभी, सरसों का साग इत्यादि। अब वसायुक्त दूध, घी, देसी घी है, मक्खन है और खोए की मिठाई है, केला, खजूर, चीकू, आम, बेर, लीची, अंडे, मछली, सिंघाड़े, जैम, आइसक्रीम, खीर, हलवा, शरबत, कोल्ड ड्रिंक वगैरह, अंगूर और चुकंदर आदि का सेवन नहीं करना है। अब इसमें हमें सेवन किस चीज़ को करना है? जैसे चोकर युक्त मिश्रित अनाज का आटा है, गेहूँ, चना, सोयाबीन का मिश्रित आटा, करेला, मेथी, पालक, तोरी, घिया, टिंडा, शलजम, परवल, पत्ता गोभी, मूली, बैगन, गाजर, जामुन, आंवला, टमाटर, संतरा आदि आदि कई सारी है। जैसे छाछ हो गया, मशरूम हो गया, अदरक, लहसुन, सौंठ, हल्दी, अमरूद, पपीता, सेब, कच्चा नारियल कर सकते हैं, सोयाबीन कर सकते हैं, अंजीर, मटर, पनीर और।